तूफानी समंदर भी जिसके आगे खामोश हो जाए हर सर्था जिसके आगे सर चुकाए कब से शुरू करेगी आल्या भट स्टार चुन आर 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 की शूटी क्या किरदार होगा आल्या का फिल्म आर आर आर्मी इस्टोरी फिल्म रिवल्स रांगे टू फीरियम फाइटर्स हो फॉट अगेंस निजाम अफ हाइद्राबाद अलोंग विद ब्रिटिश रूट इन दी मूवी मैनी फॉरें अक्टर में इंक्लूदिंग टू आर गोइंग तू अमंग अस्ट इंपॉर्टन चारेक्टर्स इन दो शेहरों में शूटिंग शुरू करेंगी आलया बट जी हाँ आपने सही सुना आलया बट बॉलिवुट के बाद अब साउथ में डेब्यू करने जा रही हैं हिंदी फिल्मों में अपना टैलन लिखाने के बाद अबैक्टर्स आलया भर्ट साउथ इंडस्ट्री में डेब्यू करने वाली हैं फिल्म में आलया एक यंग गर्ल के करदार में है जिसमें आलया का महत्वपून रोल है रिपोर्ट के मताबिक फिल्म की 40 प्रतीशाद शूटिंग हो चुकी है बता दें कि RRR 1990 के बैक्ग्राउंड में बन रही बहुत बड़ी फिल्म है इस फिल्म के जरिये राजमोली ने स्वतंतरता से नानियों को श्रिधानजली देने का प्रियास किया RRR एक मेगा बजट फिल्म है जिसका बजट 350 से 400 करोड के बीच बताया जा रहा है एक इंडिव्यू में राजमोली ने कहा था कि दोनों कलाकारों के किरदार इतने पावरफूर और संतुलित हैं कि फिल्म शुरू होने के बाद दर्शकों को एंटियार जूनियर और रामचरन तेजा नजर नहीं आएंगे बल्कि वो सिर्फ किरदार में नजर आएंगे इस साल में जिन फिल्मों को बेस वबेस इंटजार रहेगा उनमें SS राजमोली की RRR भी शामिल है इस फिल्म का इंगजार बढ़ने की एक वज़े इसकी स्टार कास्टी है जिसमें अज़देवकर्ण और आल्या भट जैसे नाम शामिल है आल्या फिल्म के सेट पर पहुंच कई हैं और राजमोली के साथ उनकी तस्वीरे सोशल मेडिया में आ गई है एसेस राजमोली ने आल्या के साथ फोटो शेयर करके लिखा हमारी प्रिया सीता का RRR के सेट पर गर्म जोशी से स्वागत है बता दें RRR में तुनिर एंटियार और रामचुरन मुख्य किरदारों में है आल्या कब है तेल्गू डेब्यू है मूल रूप से तेल्गू में बन रही RRR एक पीरियड ज्रामा फिल्म है फिल्म की कहानी दो स्वतंतर से नानियों के इर्ध गिर्ध घुमती है जिन्होंने ब्रिटिश हुकूमत के साथ हैद्राबाद के निज़ान के खिलाफ जग लड़ी थी फिल्म में दो आक्ट्रिस समेट कई विदेशिक अलाकार एहम किरदारों में नज़राने वाली है फिल्म में जूनियर एंटियार के किरदार का पूरा नाम कॉमारामभीम है कॉमारामभीम स्वतंतर्ता से नानी थे जिनके बार में राजमुली ने बताया था कि उन्होंने पारंप्रिक तौर तरीकों से शिक्षा हासिल की नहीं की थी और जवानी में भी अपना गाम छोड़ कर चले गए थे लेकिन जब आपस आये तो पड़े लिखे व्यक्ति थे उन्होंने आदिवासियों के लिए निजाम के साशन के खिलाफ जंक्षिर उन्होंने गुरिला युद्द शैली अपनाई थी और बाद में अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ लड़ते हुए शहीद हुए थे उमीद करती हैं कि यह फिल्म वॉक्स आफिस पर धंबाल मचा रही मैं हूँ पूनम और आज की हमारे स्क्रिप्ट लखी है मनीशा जैन ने